हेलो नमस्कार दोस्तों आप सभी लोगों का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल में। दोस्तों आप सभी लोगों के लिए एक नया रिक्रूटमेंट निकल के आ रहा है, बेहतरीन वैकेंसीज आउट हुई हैं, पूरा डिटेल में डिस्कस करेंगे कैसी वैकेंसीज हैं, क्या है। देखो यार आज मैं ये सारी वीडियोस बनाऊंगा, 3-4 वैकेंसीज हैं आप सभी लोगों के लिए, तो शॉर्ट शॉर्ट वीडियो बना दूंगा और सबको डिटेल में नोटिफिकेशन बता दूंगा जो आपके लिए इंपॉर्टेंट है, ठीक है। टू the point बात करूंगा और लगातार अब 3-4 वीडियो आने वाली हैं आपकी लगातार आज ही, जिससे कि आपको पूरी वैकेंसीज के बारे में पता चल सके। देखो मेरा मोटो आपका टाइम वेस्ट करना बिल्कुल भी नहीं है दोस्त, आपको सारी इन्फॉर्मेशन होनी चाहिए, बस यही मेरा मोटो है, ठीक है। तो चलो मैं आपको बताता हूँ ये वैकेंसीज कैसे आने वाली हैं, कौन सी वैकेंसीज हैं, किस बेसिस पर रिक्रूटमेंट होने वाला है, क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, ठीक है। सब टू the point बात करूँगा मैं, ठीक है। तो देखो दोस्त ये ONGC की तरफ से आउट हुई है आपकी। ONGC की एक सब्सिडरी है MRPL, Mangalore refinery and petrochemical limited, ठीक है। तो उसी की तरफ से आपकी वैकेंसीज आउट हुई हैं। एक ONGC की ही सब्सिडरी है तो उसी की वैकेंसीज हैं। E2 grade पे आपकी वैकेंसीज आउट हुई हैं, ठीक है। और देखो इसमें कौन कौन एलिजिबल होने वाला है, सबसे पहले मैं यही बता देता हूँ। अगर आपने BE BTech कर रखा है तो ही आप इसमें एलिजिबल हो रहे हो, डिप्लोमा ITI वाले कैंडिडेट इसमें एलिजिबल नहीं है, इस रिक्रूटमेंट में पार्टिसिपेट नहीं कर सकते हैं डिप्लोमा ITI वाले, ठीक है। तो BE BTech वाले कंटिन्यू करना। और ब्रांच स्पेसिफिक बात बताऊँ, electrical, mechanical, civil, electronics and communication, instrumentation और भी एक दो ब्रांचेज हैं जिसमें स्टूडेंट एलिजिबल होने वाले हैं, ठीक है। और देखो यार सबसे बढ़िया बात, इसमें बहुत बेहतरीन सैलरी मिलने वाली है आपको, 80 से लेकर 90 हज़ार के बीच में, इवन 1 लाख तक आपको सैलरी मिलने वाली है। इसमें आपकी जो CTC आपकी जो मिलने वाली है, इसमें मिलने वाली है 18 लाख पर एनम, ठीक है। तो पूरे साल में आपको 18 लाख का पे दिया जाएगा, पूरा CTC company, cost to company, ठीक है। अब देखो इतनी अच्छी बात है इसमें सब कुछ। तो देखो यार ये एग्जाम जो होने वाला है, ये पर्टिकुलर वैकेंसी जो है आपकी वो गेट के बेसिस पे, ठीक है। देखो यार मैं तेज़ बोलने की कोशिश करता हूँ, अगर आपको ये भी स्लो लग रहा हो तो स्पीड बढ़ा लेना, वैसे मैं स्पीड से ही बोलता हूँ जिससे कि आपका टाइम वेस्ट ना हो। तो देखो दोस्त यहाँ पे लिख भी रखा है रिक्रूटमेंट थ्रू gate 2022। तो gate 2022 जिस किसी भी कैंडिडेट ने दिया भाई साहब उसकी इस बार चांदी कटी है, लिटरली चांदी कटी है, क्योंकि उन्होंने इतनी वैकेंसीज आई हैं gate 22 की बेसिस पे कि कितना ही बताया जाए आपको। इसीलिए मैं बोल रहा हूँ दोस्त एक बार अपना गेट अच्छे से लिखो। अभी आपके 50 से 55 दिन बाकी हैं और एग्जैक्ट अगर देखोगे तो 45 दिन के आसपास आपके बाकी हैं, तो इसमें भी आप तूफान मचा सकते हो अगर आपने प्रिपरेशन कर रखी है। अगर गेट की प्रिपरेशन नहीं कर रहे हो तो AAI ATC का एग्जाम है आपके लिए, और भी एक दो एग्जाम आपके लिए चल रहे हैं करंट में, ठीक है। तो जो कोई भी कैंडिडेट कुछ पढ़ रहे हैं तो भाई साहब पढ़ते रहो, आपको छोड़ना नहीं है। अब देखो मैं आगे बताता हूँ, इसमें और भी वैकेंसीज हैं वो आगे मैं बता दूंगा। देखो इसमें gate 2022 के मार्क्स के बेसिस पर आपको शॉर्टलिस्ट किया जाएगा इंटरव्यू के लिए, ठीक है। फिर उसके बाद में आपका पर्सनल इंटरव्यू होगा और आपका GD होगा, तो ये दो राउंड से आपका सिलेक्शन होगा। सबसे पहले शॉर्टलिस्टिंग क्राइटेरिया इनका है gate 2022 के मार्क्स, ओके।
अब देखो वैकेंसीज देख लेते हैं कौन से कौन से डिटेल में वैकेंसीज हैं। देखो केमिकल में 28 वैकेंसीज हैं, मैकेनिकल में 24 वैकेंसीज हैं, सिविल में 2 वैकेंसीज हैं, इलेक्ट्रिकल में 7 वैकेंसीज हैं। यार देखो मैकेनिकल की इस बार बोलूँ ना, लिटरली सब लोग बोल रहे थे कि PSU में ख़त्म होने वाला है, लेकिन सारी PSU almost gate से इस बार 2000 के आसपास वैकेंसीज लेके आई हैं टोटल। सारा डिटेल से मैं देखो मैं टेलीग्राम पर भी डाल रखा है और आपको और भी मैं इन्फॉर्मेशन देता ही रहूँगा। इंस्ट्रूमेंटेशन में 11 वैकेंसीज हैं, कंप्यूटर साइंस में 5 वैकेंसीज हैं, केमिस्ट्री में 1 वैकेंसीज है, ठीक है। और यहाँ पे आपकी कैटेगरी वाइज यहाँ मेंशन कर रखेंगे कौन सी कैटेगरी में कितनी है क्या है, तो यहाँ पे सब मेंशन कर रखा है, उसकी टेंशन भी नहीं आपको लेनी है। अब देखो और भी नीचे जो चीज़ दे रखी है वो मैं आपको बताता हूँ। देखो आपका जो एज क्राइटेरिया है इसमें मिनिमम 27 एज ईयर होना चाहिए आपका अनरिजर्व्ड EWS में, ठीक है। कट ऑफ डेट जो आपकी मानी जाएगी 15/1/2023, तो 15 जनवरी तक आपको 27 साल मिनिमम एज लिमिट है, मतलब इससे ज़्यादा अगर आप हुए तो आप एलिजिबल नहीं हो। मैक्सिमम एज आपकी 27 होना चाहिए अनरिजर्व्ड EWS में। फिर रिलैक्सेशन देखने को मिल जाएगा OBC SC ST candidate को 3 और 5 साल रिस्पेक्टिवली, ठीक है, तो जो मिलता है ये। अब देखो सिलेक्शन की बात कर लेते हैं, किस बेसिस पर सिलेक्शन होने वाला है। तो gate 2022 के मार्क्स कंसीडर किए जाएंगे शॉर्ट लिस्ट करने के लिए, ठीक है। और आपकी जो डिग्री है उसमें 60% आपके मिनिमम मार्क्स होने चाहिए और 55% SC ST candidate के लिए 50%, ठीक है। तो ये सब हो जाता है। अब देखो इसके बाद में अगर आप गेट से शॉर्टलिस्ट करने के बाद में इनका सिलेक्शन प्रोसीजर क्या रहेगा, देखो सबसे पहले तो यहाँ लिख रखा है कौन कौन इसमें एलिजिबल होने वाला है। फुल टाइम आपकी BE BTech की डिग्री होनी चाहिए। अगर आपके साथ में कंबाइंड कोर्स है आपका BE BTech plus MTech, तो वो 5 साल का वो भी वैलिड हो जाएगा, ठीक है। तो ये भी यहाँ पे मेंशन कर रखा है। अब देखो पहले आपको सेलेक्ट किया जाएगा on the basis of your short listing GATE criteria, ठीक है। यहाँ मेंशन भी कर रखा है कि पहले गेट के बेसिस पर सिलेक्शन होगा, उसके बाद में जो आपका होगा वो इंटरव्यू और GD का राउंड किया जाएगा, वो मैं आगे दिखाता हूँ भी आपको, ठीक है। और देखो ये सर्विस बॉन्ड है कि आपको 3 लाख रुपए देने पड़ेंगे। देखो यहाँ लिख रखा है पूरा सिलेक्शन प्रोसीजर, यहाँ पे जैसे ही देखोगे आप तो सिलेक्शन मेथडोलॉजी आपका क्या क्या दे रखा है, 1:5 में आपका सिलेक्शन होगा GD और PI के लिए। जैसे सपोज करो 100 वैकेंसीज हैं तो 500 के लिए 500 स्टूडेंट को सेलेक्ट किया जाएगा, शॉर्टलिस्ट किया जाएगा गेट के मार्क्स का। अब देखो मैं आपको एक बेसिक आइडिया भी दूंगा दोस्त कि आप कितने मार्क्स आ रहे हैं आपके कौन सी ब्रांच में, तो आपको भर देना चाहिए, क्योंकि आपको कंजूसी नहीं करनी चाहिए जब इतना पैसा बीटेक में बर्बाद हुआ तो यहाँ पर और सही, ठीक है। तो दोस्त जैसे आप यहाँ आओगे, देखो मैं पहले आपको थोड़ा सा क्राइटेरिया बता देता हूँ कितने लोग का है। जैसे अब मैकेनिकल में 24 वैकेंसीज हैं, ठीक है। तो I think मतलब मैं जो सोचता हूँ वो आप लोग 700 जिसका भी गेट स्कोर है वो सब फिल करना, क्योंकि दोस्त एक बार ONGC में क्या हुआ था, IOCL में लास्ट टाइम के रिक्रूटमेंट में बहुत सारे लोगों ने ये सोचा यार मेरा कहाँ ही हो सकता है, और लिटरली जिस किसी के 64-64 मार्क्स थे और 63-63 मार्क्स थे, 63, उनका सिलेक्शन हुआ था। गेट स्कोर 600 पर भी सिलेक्शन हो गया था, ठीक है। तो इसीलिए मैं बोल रहा हूँ यार अपना ये मत सोचो कि होगा नहीं होगा, वो बाद में देखा जाएगा। फीस भी इतनी हाई नहीं है इसकी, बहुत ज़्यादा हाई फीस नहीं है। जनरल, OBC और EWS candidate को 118 रुपये मात्र पे करने हैं।
हालांकि 118 भी मात्र नहीं होते, लेकिन एज कंपेयर टू और अदर वैकेंसी जो भी PSU की निकलती हैं उसके कंपैरिजन में 118 बहुत मिनिमम चार्ज है। इसीलिए मैं बोल रहा हूँ दोस्त, जिस किसी का भी इवन गेट स्कोर 650 भी है वो भी अप्लाई करना मैकेनिकल में। और केमिकल वाले स्टूडेंट्स तो आपका भाई साहब 500 भी हो फिर भी कर दो, क्योंकि बहुत कम लोग ही भरते हैं इसमें कि केमिकल में, ठीक है। तो ये हो गया आपका। अब देखो रिक्वायरमेंट ऑनलाइन ही फिल करना है, उसमें मैं क्या ही बताऊं आपको कि कैसे क्या फिल करना है, वो तो आप मुझसे ज़्यादा ही जानते हो फॉर्म फिल करना। लेकिन भाई साहब हाँ, दिमाग से और इत्मीनान से बैठ के भरना, कोई डेटा भी मिस इंटरप्रेट करके गलत लिख दिया ना आपने तो दोस्त आपका फॉर्म रिजेक्ट कर दिया जाएगा। अगर एलिजिबल कैंडिडेट हुए आप तो आपका लिस्ट से नाम कट जाएगा, ठीक है। तो I think इतना समझ में आ गया स्टेप, आपको क्या ही बताऊँ मैं, सब link डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे जहाँ पर जाके आप अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। तो इतना I think आपको क्लियर हो गया। और कहीं भी कोई भी त्रुटि हो, कोई भी दिक्कत आ रही है, देखो मैं डेट भी बता देता हूँ, इंपॉर्टेंट डेट्स। आपका जो एज वगैरह क्राइटेरिया वो 15/1/2023 तक होगा, और जो एप्लीकेशन फॉर्म स्टार्ट है वो 17/12/2022, ठीक है। तो एक दो दिन बाद आपके स्टार्ट हो जाएंगे, तो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में link डाल दूंगा जिससे कि आप अप्लाई कर लेना। और लास्ट डेट आपकी होने वाली है 15/1/2023, ठीक है, 15 जनवरी 2023 लास्ट डेट है। और जो भी ग्रुप डिस्कशन वगैरह होगा वो साइट पर मेंशन कर दिया जाएगा। तो मैं सारे link आपकी कमेंट बॉक्स में पिन कर दूंगा और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी, जिससे कि आपको कहीं भी दर दर ना भटकना पड़े। टेलीग्राम पर भी डाल दूंगा मैं, तो आपको सहूलियत हो जाएगी, ठीक है। अब देखो जो भी अपॉर्चुनिटी आएंगी वो मैं आपको प्रोवाइड कर रहा हूँ। BE BTech जिसमें थोड़ा सा भी एलिजिबल हो, डिप्लोमा एलिजिबल हो, ITI भी हो, तो मैं आपको प्रोवाइड करता रहूँगा, ठीक है। आपका एक दायित्व भाई साहब, कमेंट और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो link है, सॉरी टेलीग्राम, उस पर जाके ज्वाइन हो जाओ, जिससे कि आपको हर इन्फॉर्मेशन मिलती रहे। और भी इन्फॉर्मेशन आ रही है, आज तो बहुत इन्फॉर्मेशन है, थोड़ा सा वैसे बिजी था इसलिए मैंने सोचा कि आपको एक साथ ही दे दूंगा, तो अब रेगुलर इंटरवल में आपको 2-3 वीडियो देखने को मिल जाएगी, ठीक है। चलो फिर मिलते हैं अगली वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद जय भारत।